दोस्तों, क्या आपको या आपके किसी रिलेटिव को बॉडी में गांठ बनी हुई है छोटी सी जो बाहर दिखती है, कहीं फोरहेड पे बनी है, कहीं चीक्स पे बनी है, कहीं आपके आई के ऊपर बनी हुई है? तो अगर आपको ये प्रॉब्लम है तो मोस्ट लाइकली बहुत ज़्यादा संभावना है कि वो lipoma की होगी प्रॉब्लम। दोस्तों, मैं आप लोगों का वेलकम करता हूं हमारे चैनल Friendly Doctor पे और मैं हूं आपका डॉक्टर दोस्त डॉक्टर वैभव प्रताप सिंह। दोस्तों, मैं एक रेडियोलॉजिस्ट हूं और मेरा ये चैनल बनाने का उद्देश्य है कि जो कॉमन जो मेडिकल प्रॉब्लम्स हैं उनको मैं आपको एम्पावर करूं बाय गिविंग यू नॉलेज, ताकि आप ज़्यादा अच्छा डिसीजन ले सकें। दोस्तों, आप लोग डॉक्टर की ओपीडी में जाते होंगे दिखाने के लिए, तो आप बहुत सारे ऐसे सवाल होते हैं जो आप पूछना भूल जाते हैं, आप जब घर पहुंचते तब याद आता है। तो मैं, मेरा प्रयास यही है कि ऐसे जो सवाल हैं उनका मैं अपने इस video के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से आंसर कर सकूं। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे ये छोटी-छोटी गांठें जो बॉडी पे हो जाती हैं और आपको डर लगा रहता है कहीं ये कैंसरस तो नहीं है, ये मेरे को क्या हो गया, कौन सी बीमारी हो गई है। तो आज हम इस पे बात करें। दोस्तों, ये जो गांठें होती हैं ये कई प्रकार की होती हैं, बट सबसे कॉमन जो होती है वो lipoma होता है। Lipoma ऐसे शब्द में ही लिखा गया है, lipoma जो शब्द बना है लिपिड से बना, लिपिड यानी कि फैट। तो ये कुछ नहीं होता है दोस्तों, ये कैंसरस गांठ नहीं होती है, फैट की गांठ होती है। तो दोस्तों, मैं कुछ एग्जाम्पल्स दिखाता हूँ। जैसे ये आर्म पे है, फोर आर्म पे है सॉरी, ये और इतनी बड़ी है, देखिए इसको देख के कोई डर जाएगा, इसके तो देखने में भी प्रॉब्लम हो रही होगी, इनकी तो आधी आई शट हो गई है। बट ये देख के अगर मैं आपको बताता नहीं तो पूछता आपसे कि कैंसरस या नॉन कैंसरस, तो मुझे लगता है आधे लोग बोलते कि ये कैंसरस है, बट ये कैंसरस नहीं है, ये फैट की गांठ है, ये भी lipoma है। और ये कहीं भी पूरी बॉडी में कहीं भी हो सकता है, जैसे फोरहेड पे छोटा सा, और ये इसका जो अकरेंस होता है काफी प्रेवलेंट है, काफी कॉमन है और बहुत मेल में, फीमेल में, बच्चों में, सब में ये पाया जाता है। तो दोस्तों, ये कुछ नहीं होता है, जैसा मैंने बताया कि ये फैट का टिश्यू होता है जो एबनॉर्मली स्किन के नीचे आ जाता है और ऐसे बल्ज मारता है। तो दोस्तों, अब इसको आपको अब आइडेंटिफाई करना है कि क्या है। आपने तो देख लिया गांठ है, अब उसके अंदर फैट है कि नहीं है कैसे पता चलेगा। तो दोस्तों, इसके लिए आप रेडियोलॉजी के टेस्ट करा सकते हैं, रेडियोलॉजी या ये पैथोलॉजी का टेस्ट है जो आप करा सकते हैं। आप अल्ट्रासाउंड के माध्यम से देख सकते हैं, ठीक है। इसमें बेसिक आइडिया लग जाता है कि ये अब होमोजेनस मतलब एक जैसा लीजन है और जैसा फैट का अपीयरेंस है वैसा दे रहा है, तो मोस्ट लाइकली lipoma होगा। बट सीटी स्कैन और एमआरआई की जांच में ये एकदम 99.9% पता चल जाता है कि ये फैट ही है और इसमें कोई कैंसर का कोई टिश्यू नहीं है और ये गांठ lipoma ही होगी। तो अगर टेस्ट बोला जाए, जो बेस्ट टेस्ट हैं वो सीटी स्कैन और एमआरआई के टेस्ट हैं, जिसमें पता चल जाएगा कि ये सिर्फ फैट है, इस फैट के अलावा और कुछ नहीं है, इसमें कैंसर होने की संभावना ना के बराबर। और दोस्तों, और टेस्ट होता है कि डाउट है या ये सब आपको जो थोड़े एक्सपेंसिव या रेडिली अवेलेबल टेस्ट नहीं है, अगर वैसी व्यवस्था नहीं है तो आप अल्ट्रासाउंड करा के अल्ट्रासाउंड के माध्यम से एफएनएसी भी ले सकते हैं। दोस्तों एफएनएसी पे मैं पूरा video बना चुका हूँ, हमारे चैनल पे आप जाके एफएनएसी की video भी देख सकते हैं। तो दोस्तों एफएनएसी में कुछ नहीं होता है, एक छोटा सा टिश्यू, जैसे ये गांठ थी, इसमें सुई के माध्यम से छोटा सा टिश्यू निकाल लिया जाएगा सिरिंज में, और इसको पैथोलॉजिस्ट जो होता है, पैथोलॉजी का जो doctor होता है, वो स्लाइड बना के स्टडी कर लेगा, तो उसका आइडिया लग जाएगा इसमें सब फैट आया है, तो ये जो गांठ है lipoma की गांठ है। और दोस्तों अब आप परेशान हैं कि अब इसको क्या किया जाए, इसका ऑपरेशन किया जाए। अब जैसे वो आई वाला जो केस था तो उसमें ऑब्वियसली अगर उसको दिखने में प्रॉब्लम हो रही है तो ऐसे केस में तो ऑपरेशन किया जाएगा, बट यूजुअली बोला जाता है कि इसको लीजन को छेड़ना नहीं चाहिए, ऐसे गांठ में कोई ऑपरेशन नहीं करना चाहिए अनलेस या तो उसको कॉस्मेटिक आपको मतलब फेस पे आपको अच्छा नहीं लग रहा, आपको भद्दा लग रहा है, आपको कॉन्फिडेंस में कमी आ रही है उसकी वजह से, तो आप उसका ऑपरेशन करा सकते हैं। या फिर अगर ये इसका साइज बढ़े, आपने एक बार अल्ट्रासाउंड करा के कंफर्म कर लिया ये lipoma है, या सीटी स्कैन करा के कंफर्म कर लिया, अब आप उसको छोड़ सकते हैं तब तक जब तक उसका या तो साइज बढ़ने लगे या वो पेनफुल हो जाए। ये दोनों अगर साइंस आ रहे हैं तो उसको आप दोबारा जाके अपने doctor को जाके कंसल्ट कर लें, उसका ओपिनियन ले लें। ऐसी स्थिति में हो सकता है ऑपरेशन कराना पड़े। दोस्तों ऑपरेशन सिंस ये बहुत बाहर होता है, एकदम सुपरफिशियल होता है, तो ऑपरेशन बहुत ही आसानी से लोकल एनेस्थीसिया दे के पूरा बड़ा बेहोशी की भी आवश्यकता नहीं पड़ती, हो जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल इसके ये फिंगर पे था पेशेंट के, ये देखिए एक तो ये फैट का होता है, ये जो बॉडी का जो फैट होता है येलो कलर का दिखता है, तो ये फैट के अपीयरेंस का हो, होता है एकदम दिखने में। आपने बस जरा सा स्किन हटाया, ये लीजन बाहर निकल के आ गया और आराम से इसको स्क्रैप करके निकाल दिया जाएगा। तो ये इस प्रकार का येलो येलो कलर का फैट का मास है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ ये जो टॉपिक है, जो गांठ की समस्या है, आपको डर लगा रहता होगा, तो उम्मीद करता हूँ आपको इससे थोड़ा सा जो आपकी एंजाइटी है, जो आपका डर है, वो कम हो जाएगा। और मुझे लगता है कि आपके जो सारे क्वेश्चंस हो सकते थे पॉसिबल, उनका मैंने आंसर कर दिया है। अगर अभी भी आपके दिमाग में कोई कंफ्यूजन है तो मुझे से कमेंट सेक्शन में आप जाके पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर करूंगा। दोस्तों मेरा ये video अगर ऐसा कोई व्यक्ति है जिसको आप जानते हैं जिसको ऐसी गांठ है, उसको ज़रूर शेयर करें, ठीक है। तो आप एक चैरिटी कर सकते हैं। और ये video पसंद आए तो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends, stay healthy, stay happy.